नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed के मुद्दे को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि B.Ed के लिए एक मामला सुप्रीम कोर्ट में लगा हुआ है जो कि पूरे देश के लिए सभी B.Ed अभ्यर्थियों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस मामले को लेकर आज एक सुनवाई देखने के लिए मिली। काफ़ी लंबे समय के बाद लगभग एक से डेढ़ घंटे की सुनवाई हुई, जिस मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से B.Ed छात्रों का पक्ष सुना गया। इसके अलावा अगर बात की जाए बीटीसी छात्रों का जो पक्ष है वो भी सुना गया, लेकिन इन शॉर्ट अगर कहा जाए तो B.Ed छात्रों को एक बार फिर से झटका लगा, क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के अंदर छात्रों की तरफ से मांग की गई थी, उनके जो अधिवक्ता थे, कि B.Ed छात्रों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर वैलिड किया जाए, जैसे कि अन्य राज्यों के अंदर वैलिड किया गया है। उसी प्रकार पूरे देश के साथ साथ राजस्थान की रीट भर्ती के अंदर भी उनको बैठने का मौका दिया जाए, साथ ही उनका जो परिणाम है वो भी घोषित कर दिया जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस बात को बिल्कुल भी कंसीडर न करते हुए छात्रों की एक भी बात को यहाँ पे अभी तक नहीं माना गया है। आज की जो सुनवाई है वो ख़त्म हो चुकी है। B.Ed की तरफ से जो बहस की गई थी उस मुद्दे को लेकर, इसके अलावा राजस्थान सरकार की तरफ से जो बहस की गई थी उसको लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आदेश दिया गया है कि जब तक इस याचिका की अंतिम फैसला नहीं आ जाता, जो भी याचिका का अंतिम फैसला होगा वो उस याचिका के अधीन भर्ती देखने के लिए मिलेगी जो राजस्थान के अंदर होने वाली है। मतलब आसान भाषा में कहा जाए तो B.Ed को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अभी तक कोई राहत नहीं दी गई है, क्योंकि डबल बेंच की तरफ से B.Ed छात्रों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से बाहर कर दिया गया था और बार-बार B.Ed के अधिवक्ताओं के माध्यम से यही प्रयास है कि डबल बेंच के आदेश पे स्टे लगवा दिया जाए और उसके बाद B.Ed छात्रों को यहाँ से जो राहत है वो मिले। लेकिन एक बार फिर से B.Ed छात्रों को निराशा हाथ लगी है। इस मुद्दे को लेकर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से B.Ed छात्रों के पक्ष में कोई भी आदेश अभी तक नहीं दिया गया है। भले ही उन्होंने उस भर्ती को जारी रखने की बात की है, लेकिन अंतिम फैसला जो भी आएगा वो उस भर्ती के अधीन देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल अगर बात की जाए B.Ed छात्रों के लिए, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से B.Ed को लेकर कोई भी अभी यहाँ पे पॉजिटिव जो चीज़ें वो देखने के लिए नहीं मिली हैं। आज जो सुनवाई हुई है वो ख़त्म हो चुकी है, जिसको लेकर जानकारी आप सभी को यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगी। दिल्ली बीएसटीसी विवाद को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज सबसे बड़ी खबर देखने के लिए मिली है। लगभग एक घंटे की सुनवाई के बाद जो अगली तारीख है वो छः हफ्ते बाद की लगा दी गई है और सुप्रीम कोर्ट के अधीन जो भी यहाँ से भर्ती करवाई जाएगी वो आपको देखने के लिए मिलेगी। अब देखना होगा कि आगामी सुनवाई के अंदर क्या होता है। बाकी जो डिटेल में अपडेट होगी वो आपको शाम के वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए UPSSSC को लेकर, हाल ही में एक नोटिस जारी कर दिया गया, जो भी यहाँ से अभ्यर्थी चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। आबकारी सिपाही भर्ती के लगभग 405 पदों को लेकर यहाँ से जो परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। इसके अलावा यहाँ से जो कट ऑफ है वो भी घोषित कर दी गई है। 15 मार्च 2022 को लेकर आपको नीचे देखने के लिए मिलेगा। अगर बात की जाए अनरिजर्व को लेकर तो लगभग सड़सठ और इसके अलावा एस सी एस टी की पैंतालीस इकतीस, ओ बी सी छात्रों को चौंसठ यहाँ पे देखने के लिए मिली है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।